सर्वेभ्यो नमः। देववाणी संस्कृतम यूट्यूब चलदृश्यम प्रति भवतां भवतीनां च हार्दं स्वागतम। मित्रों, आज हम रचनानुवाद कौमुदी की लाइव कक्षा संख्या 216 को पढ़ेंगे। हिंदी के निबंधों को संस्कृत में अनुवाद करना सीख रहे हैं, तो इसी श्रृंखला में आज हम डॉक्टर कपिल देव जी द्विवेदी जी द्वारा लिखित सत्ताईसवां निबंध आत्मसंयम, इसको पहले पढ़ते हैं, फिर इसकी संस्कृत बना के आपको दिखाते हैं। चलिएगा। आत्मसंयम। आत्मसंयम का अर्थ है अपने मन और इंद्रियों को विषयों से रोकना और उन अपनी इच्छाओं को वश में रखना। मन ही सब इंद्रियों का स्वामी है, वही अपनी इच्छा के अनुसार इंद्रियों को चलाता है। अतएव आवश्यक है कि मन को विशेष रूप से वश में किया जाए। शास्त्रों में कहा गया है कि मन ही मनुष्य के बंधन और मोक्ष का कारण है। मन को वश में रखने से मनुष्य की सदा उन्नति होती है और वह मोक्ष को प्राप्त करता है। यदि मनुष्य मन के वश में रहता है तो वह सदा दुखित रहता है और बंधन में पड़ता है। मन इन साधनों से वश में किया जा सकता है। विषयों में, विषयों से विरक्ति, नियमों से रहना, नियम से रहना, आत्मचिंतन, मन को सत्कार्य में लगाना, सदग्रंथों का अध्ययन और आस्तिकता। आत्म संयम से ही मनुष्य उन्नति कर सकता है, अन्यथा नहीं। आत्मसंयम के विषय में कुछ बहुत ही सुंदर पंक्तियाँ लिखी हैं, ठीक है। चलिएगा, अब इसकी संस्कृत भाषा देख लीजिएगा।
आइएगा। आत्मसंयमः। आत्मसंयमस्य अर्थोऽस्ति स्वमन इंद्रियाणां विषयेभ्यो निवारणं, स्वकीयानाम् इच्छानां च वशीकरणम्। आत्मसंयम का अर्थ है अपने मन इंद्रियों को विषयों से हटाना और अपनी इच्छाओं को वश में करना। मन एव सर्वेषामिन्द्रियाणां स्वामी वर्तते, तदेव स्वेच्छया इंद्रियाणि चालयति। मन ही सभी इंद्रियों का स्वामी है, वह ही स्वेच्छा से माने अपनी इच्छा से, या स्वेच्छा से माने अपनी इच्छा से इंद्रियों को चलाता है। अतः एवावश्यकमस्ति यद मनो विशेष रूपेण वशे क्रियेत। इसलिए ही आवश्यक है कि मन को विशेष रूप से वश में किया जाए। शास्त्रे सूक्तम यद मन एव मनुष्यस्य बंध मोक्षयोः कारणमस्ति। शास्त्रों में कहा है कि मन ही मनुष्य के बंध और मोक्ष का कारण है। स च मोक्षं प्राप्नोति। और अच्छा यहां से मनसो वशीकरणात् मनुष्यस्य सदोन्नतिर्भवति स च मोक्षं प्राप्नोति। मन के वशीकरण से, मन को वश में करने से मनुष्य की सदा उन्नति होती है और वह मोक्ष को प्राप्त करता है। यदि मनुष्यो मनसो वशे भवति तर्हि स सदा दुखितो भवति, बंधने च निपतति। यदि मनुष्य मन के वश में होता है तब वह सदा दुखी रह होता रहता है और बंधन में गिर जाता है, बार बार जन्म मरण के चक्कर में रहता है। मन एतैः साधनैः वशे क्रियेता, मन इन साधनों से वश में किया जा सकता है। विषयेभ्यो विरक्ति, विषयों से विरक्ति, नियमेषु वसनम, नियमों में रहना। यहां ऐसा भी कर सकते हैं, नियमैः वसनम, नियमों के साथ रहना, अथवा नियमेषु वसनम, नियमों में रहना, एक ही बात है। तृतीय बहुवचन भी कर सकते हैं, सप्तमी बहुवचन भी कर सकते हैं।
आत्मचिंतनम, आत्मचिंतन, मनसा सत्कार्य नियोजनम, मन का अच्छे कार्य में लगाना मन को, सदग्रंथानाम अध्ययनम आस्तिकता च, और से अच्छे ग्रंथों का अध्ययन और आस्तिकता, ईश्वर में विश्वास रखना। आत्मसंयमेनैव मनुष्यः उन्नतिं कर्तुं शक्नोति नान्यथा। आत्मसंयम के द्वारा ही मनुष्य उन्नति को करने में समर्थ हो सकता है, ना अन्यथा माने और कोई दूसरा मार्ग नहीं। तो यह मैंने आपको संस्कृत इसकी बना करके यहाँ पर उपलब्ध करा दी है, प्रस्तुत कर दी है। आप इसका सहयोग ले सकते हैं। एकदम शब्द सह आपको नहीं एकदम बनाना है, अब अपने शब्दों से इसके सहयोग से बनाइएगा, ठीक है। चलिएगा, ये हमारे 27 हो गए और अंतिम निबंध और है, इसको आगे अगली कक्षा में हम पूर्ण कर लेंगे, ईश्वर भक्ति ही, ठीक है। चलिएगा, आगे की कक्षा में मिलते हैं। फिर इसके बाद में इस पुस्तक में थोड़ा सा छंद का विषय है, उसको पढ़ लेंगे और ये पुस्तक आपकी पूरी तैयार हो जाएगी। चलिए बस, सर्वेभ्यो नमः।